हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Agriverse Education पे। दोस्तों, आप लोगों को जैसे पता ही है, हमने अपने चैनल पर एक Agriculture current affairs 2020 की सीरीज़ चलाई है और आज की वीडियो इस सीरीज़ का सेट थ्री होने वाला है, जिसमें हम पिछले साल के महत्वपूर्ण Agriculture current affairs को डिस्कस करेंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है। जो आने वाले एग्जाम्स जैसे IBPS AFO का मेंस, NABARD, FCI और इवन यूपीएससी के प्रोस्पेक्टस से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ मैं और क्लियर कर देता हूँ, इस वीडियो सीरीज़ से हटकर एक हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे पिछले साल के इंपॉर्टेंट न्यू गवर्नमेंट स्कीम और, और जितनी भी क्रॉप्स की नई वैरायटी होंगी और उसके साथ साथ जीआई टैग्स और एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी महत्वपूर्ण डेज सेलिब्रेट किए जाते हैं उन सबको हम उसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आते हैं आज की वीडियो पर। आज की वीडियो एमसीक्यू के फॉर्म में होने वाली है और इसमें अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है तो प्लीज़ उस क्वेश्चन को हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पर। Recently which state and union territory declared 100% organic state itself after Sikkim. Sikkim के बाद वह कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जिसने खुद को 100% ऑर्गेनिक स्टेट घोषित कर दिया है? ये क्वेश्चन स्पेशली आपके लिए है, इसका आंसर मैं वीडियो के बीच में प्रोवाइड करूंगा। अभी, अभी के लिए इस क्वेश्चन को आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आने के इसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently a biopesticide formulation was prepared by IPFT, Institute of Pesticide Formulation Technology, IPFT का फुल फॉर्म है ये, and NRCSS। NRCSS यानी कि National Research Centre on Seed Spice. तो आपको ये बताना है कि जो NRCSS है ये कहाँ लोकेटेड है। ऑप्शंस हैं जोधपुर, अजमेर, तिरुवनंतपुरम या भोपाल। इसका जो सही आंसर है वो है अजमेर। जो National Research Centre on Seed Spice है ये लोकेटेड है अजमेर, राजस्थान में। तो न्यूज़ में यह है कि इन्होंने एक बायोपेस्टिसाइड डेवलप किया है फॉर स्पाइस क्रॉप्स और इसके लिए इन्होंने एक फंगस यूज़ किया है, वर्टिसिलियम स्पीसीज का एक फंगस है, इसको यूज़ किया है। देखो सीड स्पाइस की बात करें तो इसमें जो मेजर लॉसेज होते हैं वो बहुत सारे इंसेक्ट की वजह से होते हैं और इसमें बहुत सारा सिंथेटिक केमिकल पेस्टिसाइड को यूज़ किया जाता है। तो इस वजह से जो सीड स्पाइसेस है उसमें रेसिडुअल इफेक्ट काफ़ी हो जाता है पेस्टिसाइड्स का, और जिसके कारण, इसके कारण क्या हो सकता है, ह्यूमन हेल्थ और एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। CM Trivendra Rawat inaugurated Uttarakhand first Pirul power project in which district. आपको बताना है वह कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जहां त्रिवेंद्र सिंह रावत जी ने उत्तराखंड का पहला पिरुल पावर प्रोजेक्ट लॉन्च किया है।
तो आपके ऑप्शन है पिथौरागढ़, पौड़ी गढ़वाल, उत्तरकाशी या हरिद्वार। इसका जो सही आंसर है वो है उत्तरकाशी। उत्तरकाशी में एक जगह है Dhanari village in Dunda block. तो यहाँ इन्होंने इनॉग्रेट किया है फर्स्ट पिरुल पावर प्रोजेक्ट। इसमें क्या किया जाएगा, जो पिरुल होता है, इसका मैं साइंटिफिक नेम बता देता हूँ। पिरुल जो होता है ये एक तरीके की पत्तियाँ होती हैं, चिड़ जिसको हम चिड़ बोलते हैं या इंडियन पाइल बोलते हैं, उसकी जो पत्तियाँ होती हैं उसको हम बोलते हैं पिरुल। तो पिरुल को क्या किया जाएगा, पिरुल को पायरोलिसिस किया जाएगा, उसके बाद उसमें से प्रोड्यूसर गैस प्रोड्यूस की जाएंगी जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, हाइड्रोजन और मीथेन। फिर इन गैस को कूल और फिल्टर करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर जनरेटर को रोटेट करा के तब इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी। तो इस दौरान त्रिवेंद्र रावत जी ने ये कहा कि स्टेट में लगभग 23 lakh metric tons of pirul produce किया जाता है, which can be use to generate about 200 megawatts of electricity. तो इनका यह कहना है कि जो 23 लाख मैट्रिक टन्स पिरुल है इसका यूज़ किया जा सकता है 200 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, kharif food grade production is estimated in 2020 to 21 is, आपको यही बताना है कि खरीफ का फूड ग्रेड प्रोडक्शन कितना एस्टिमेट किया गया है। इसका सही आंसर है 144.52 मिलियन टन्स। देखो कुछ क्वेश्चंस ऐसे आ रहे हैं जो सिंपल वन लाइनर है, उनमें ज़्यादा डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं उनके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, from which place C S I R institute of Himalayan bio research जो सिचुएटेड है पालमपुर में, इन्होंने स्टार्ट कर दिया है हींग का cultivation for the first time in India. तो आपको ये बताना है कि कौन सी जगह से इस इंस्टीट्यूट ने हींग का कल्टीवेशन शुरू किया है। ऑप्शंस हैं Kwaring village of Himachal Pradesh, Dhankar village of Himachal Pradesh, Chandora village of Jammu या थिरुवनंतपुरम केरला। देखो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली बार किया जा रहा है हींग का कल्टीवेशन। हींग यानी एस्फेडिटा भी बोलते हैं इसको इंग्लिश में। अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर है क्वारिंग विलेज। देखो आपने लाहौल भी सुना होगा, लाहौल वैली, वहीं एक विलेज है क्वारिंग विलेज हिमाचल प्रदेश के अंदर। तो जो सी एस I R का इंस्टीट्यूट है, institute of Himalayan bio research, जो सिचुएटेड है पालमपुर में, तो इन्होंने क्या किया है, पहली बार हींग का कल्टीवेशन किया है। इससे पहले की बात करें तो जो हींग है इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंपोर्ट करती थी और इसमें लगभग खर्च लगता था हमारा 600 करोड़। ये एनुअली की बात हो रही है कि हर साल 600 करोड़ हमें खर्चने पड़ते थे हींग के इंपोर्ट में। और क्वांटिटी की बात करें तो 1200 टन एस्फेटिडा को इंपोर्ट किया जाता था। देखो एस्फेटिडा है जो, इसके बारे में हमें पता होना चाहिए कि एस्फेटिडा डायरेक्टली प्लांट से हम उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं या उसके बाद उसकी प्रोसेसिंग की जाती है। ये दोनों चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। देखो एस्फेटिडा है, ये ड्राइड लेटेक्स होता है।
जो कि प्लांट के टैप रूट या बोल लें हम राइजोम, वहाँ से इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। देखो इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है फेरुला स्पीसीज। फेरुला के बाद इसकी बहुत सारी स्पीसीज हैं, आपको बस ये जीनस याद रखना है फेरुला। देखो जो एस्फेडिडा का प्लांट होता है वो प्रेफर करता है कोल्ड एंड ड्राई कंडीशन, और ये कंडीशन कहाँ पाई जाती है? हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश हींग के कल्टीवेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है। और मैं बता देता हूँ जो ये ड्राई लेटेक्स है इसके रूट से निकाला जाता है, फिर उसके बाद इसको ड्राई करके ग्राइंड करके तब इसको मार्केट में लाया जाता है। जो एक गम होता है, जो ये ड्राइड लेटेक्स की बात कर रहा था, ये एक तरीके का गम होता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जैसे anti spasmodic, carminative, expectorant, laxative और सीडेटिव। अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा नहीं कि ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, मैंने इसको पहले एक बार अपनी वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा है। देखो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रिलेटेड है किससे? एग्री बिल से। तो क्वेश्चन ये है कि which state becomes first state of country to pass resolution against farm bill in their state assembly. इन्होंने क्या किया, जो कृषि बिल थे उनके खिलाफ अपने विधानसभा में प्रस्ताव पारित कर दिया है। तो ये ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। तो आपको बताना है कौन सा राज्य है। इसका सही आंसर है पंजाब। तो पंजाब ने क्या किया, जो ये फार्म बिल्स थे इनके अगेंस्ट अपने लेजिस्लेटिव असेंबली में ये बिल पास कर दिए। हालांकि आपको पता ही है कि लेजिस्लेटिव के बाद जो ये बिल है इसको पास करना पड़ता है, मतलब इसके बाद जो अप्रूवल होता है वो देता है हमारा गवर्नर ऑफ स्टेट। फिर गवर्नर के बाद फाइनली प्रेसिडेंट इस पर मुहर लगाता है, जो कि आपको पता है कि ऐसा होने वाला है नहीं। तो जो ये बिल था ये खाली पंजाब के लेजिस्लेटिव असेंबली में पास हुआ था। अब देख लेते हैं कौन-कौन से बिल थे। तीन बिल थे, बस इनका थोड़ा नाम चेंज कर दिया, जैसे special provision and Punjab amendment bill 2020 लगा दिया। जो एग्री बिल थे उनके पीछे ही ये जोड़ दिया और इसके अंदर, और इसके अंदर कुछ सेक्शंस को हटाकर अपने अमेंडमेंट्स कर दिए, जैसे एमएसपी के बारे में इसमें बताया, अगर कोई एमएसपी का वायलेशन करता है तो उसको बहुत साल की जेल और बहुत जुर्माना भी हो सकता है। दूसरा है जो इसमें भी कुछ ट्रेड और कॉमर्स से रिलेटेड इसमें अमेंडमेंट्स कर रखे हैं। और चौथा है the code of civil procedure. मैंने इसको एक बार बहुत ही ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा था, जो हमारे डेली करंट अफेयर सीरीज़ थी, जो सुबह सिक्स थर्टी ए एम पर डेली मैं इसको टेलीकास्ट करता था, तो उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया था। यहाँ इसकी ज़रूरत नहीं है एक्सप्लेन करने की, आपको बस ये पता होना चाहिए कि कौन सा स्टेट था।
चलिए अगले न्यूज़ पर आते हैं। Recently the scientist of Pusa Institute develops a biodecomposer called dash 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 for converting crop stubble into compost. तो आपको ये बताना है कि जो ये बायोडिकम्पोजर है इसका नाम क्या है। ऑप्शन है पूसा सॉल्युबलाइजर, पूसा डिकम्पोजर, पूसा फर्मेंटर या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो सही आंसर है वो है पूसा डिकम्पोजर। तो रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में था, तो बताया जा रहा था कि इसके स्प्रे के बाद लगभग तीस दिन में, तीस दिन में जो क्रॉप स्टबल है वो क्या हो जाएगी, डिकम्पोज हो जाएगी, ऐसा माना जा रहा था साइंटिस्ट के द्वारा। पर ये उतना इफेक्टिव नहीं हुआ। इसके रिजल्ट्स की बात करी जाए तो कुछ हद तक ये इफेक्टिव था, पर as a alternative stubble burning के अल्टरनेटिव ये नहीं था। अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि recently in October 2020 Khaje, Mindoli banana and Harmal chilli gets GI tag for which state. इससे पहले मैंने बताया था धल्ले गुरसानी के बारे में, तो उसको जीआई टैग मिला था असम के लिए, पर यहाँ क्या है, हरमल चिली, खाजे एंड मिंडोली बनाना। तो आपको बताना है ये कौन से स्टेट के लिए ये जीआई टैग मिल रहा है। ऑप्शन है आसाम, यूपी, गोवा, केरला। तो इसका जो सही आंसर है वो है गोवा। देखो एक बार मैं नाम दोबारा रिपीट कर दे रहा हूँ। खाजे ये एक फूड स्टफ है, फूड स्टफ वाले कैटेगरी में आता है। मिंडोली बनाना जो एग्रीकल्चर कमोडिटी है, और ये तीसरा हरमल चिली, ये भी क्या है, एक एग्रीकल्चर कमोडिटी है। अब जीआई टैग के बारे में जान लेते हैं। जो जीआई टैग है ये एक तरीके का साइन होता है जिसको यूज़ किया जाता है different products that have a specific geographical origin and possess origin based qualities, यानी कि वो किसी पर्टिकुलर ओरिजिन में या पर्टिकुलर प्लेस में उगाया जाता है या उसका बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाता है, या हम अलग तरीके से बोलें तो वहाँ का जो क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है, तो उसके कंडीशन में ये साइन यूज़ किया जाता है। देखो जीआई टैग है, इसको इशू किया जाता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री के अंडर में, जो आती है किसके अंदर, department of industry promotion and internal trade, ministry of commerce and industry. अब बात करी जाए कि पहला कौन सा प्रोडक्ट था जिसको जीआई टैग मिला था, तो उसका आंसर होगा दार्जिलिंग टी। दार्जिलिंग टी पहला प्रोडक्ट था जिसको जीआई टैग मिला था 2004-5 में। इसके बाद अगर देखें तो 365 से भी ज़्यादा गुड्स हैं जिनको जीआई टैग मिल चुका है एज ऑफ मई 2020। मई 2020 तक का डाटा है, 365 से ज़्यादा जीआई टैग मिल चुके हैं। और रिसेंटली कश्मीर का जो सेफरन था और ब्लैक राइस ऑफ मणिपुर, इनको भी जीआई टैग मिल रखा था। देखो जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एक्ट है 1999 का, इसका एक सेक्शन है, इसके अंदर गुड्स को डिफाइन किया गया है कि गुड्स क्या-क्या हो सकते हैं। एक तो दे रखा है इसमें एग्रीकल्चर गुड्स, दूसरा नेचुरल गुड्स, मैन्युफैक्चर गुड्स या एनी गुड्स, और या कोई फूड स्टफ भी हो सकता है। जैसे मैंने यहाँ खाजे के बारे में बताया था, ये खाजे किस कैटेगरी में आएगा, फूड स्टफ। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which state recently brings policy to set up 2000 new F P Os. Option है यूपी, एमपी, एपी या छत्तीसगढ़। इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। रिसेंटली एनडीडीबी यानी कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, इन्होंने एक लॉन्च किया है पशु मित्रा। तो क्वेश्चन यहाँ पर कोई ये है कि जो ये पशु मित्रा है ये क्या है? एक मोबाइल एप्लीकेशन है, कॉल सेंटर है, वेटनरी हॉस्पिटल है या एक डेयरी यूनिट है? इसका जो सही आंसर है वो है कॉल सेंटर। जो पशु मित्रा है ये एक तरीके का कॉल कॉल सेंटर है जिसके अंदर डिफरेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाएगी to the livestock farmers related to livestock disease, their maintenance, treatment and various information. अब आते हैं अगली न्यूज़ पे। Recently state decided to deliver fertilizer to farmers at their doorstep under Rythu Bharosa scheme. Rythu Bharosa के बारे में मैंने पहले कुछ स्लाइड्स में मैंने एक बार डिस्कस किया इसको। Rythu Bharosa is the scheme of which state? तो आपको यहाँ पर ये बताना है कि जो ये ऋतु भरोसा है ये कौन से स्टेट की स्कीम है। तो यहाँ आपको सोचने की ज़रूरत नहीं, इसका आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के सीएम हैं जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने शुरू किया था ऋतु भरोसा स्कीम। इस स्कीम के अंदर थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपी का फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड किया जाता है टू द फार्मर्स. और बात करी जाए पिछले साल की, पिछले साल आंध्र प्रदेश में एक और स्कीम चलाई गई थी, वाई एस आर जलकला स्कीम भी शुरू की गई थी इन आंध्र प्रदेश में। इसके अंदर क्या किया जा रहा था, जो फार्मर्स थे उनमें उनके खेत में फ्री बोरवेल डिग किए जा रहे थे। इस स्कीम के अंदर एक डिगिंग मशीन थी, उसके द्वारा फ्री में डिग किया जा रहा था borewell in the farmer land. देखिए मैंने ऋतु भरोसा के बारे में तो पहले ही बता दिया है कि तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाता है in three spells during kharif, rabi and two thousand at the harvest time in January. इसके अलावा ऋतु भरोसा केंद्र बनाए गए हैं आंध्र प्रदेश में। और इसके अलावा देखा जाए तो ऋतु भरोसा के बारे में मैंने बता ही दिया। एक और आता है ऋतु बंधु, ये स्कीम कहाँ की है? तेलंगाना की। दो चीज़ें हैं, ऋतु भरोसा आंध्र प्रदेश एंड ऋतु बंधु तेलंगाना। इस स्कीम के अंदर फाइव थाउजेंड पर एकड़ के हिसाब से, पर एकड़ पर सीजन के हिसाब से सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है to the farmers twice a year for rabi and kharif. Kharif और रबी के सीजन में पाँच हज़ार रुपये पर एकड़ के हिसाब से इंसेंटिव दिए जाते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। UP government in October month decide to give subsidy of twenty five thousand rupees per hectare in which crop seed production. देखो यहाँ क्रॉप सीड प्रोडक्शन है। अब यहाँ क्वेश्चन देख लीजिए, राइस, टोमेटो, पोटैटो, वीट। तो आपके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए? अब गवर्नमेंट इंसेंटिव दे रही है किसी के सीड प्रोडक्शन में, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से क्रॉप के सीड प्रोडक्शन में ज़्यादा मेहनत लगेगी। इसका सही आंसर क्या है? पोटैटो।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Gujarat to get country's first two organic spice seed parks in which place. तो देश के पहले दो जैविक मसाला बीज पार्क किस स्थान पर प्राप्त करने के लिए गुजरात को मिल रहा है? ऑप्शन है Patan, Banaskantha, none of the above या B both A and B. तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? डी, यानी कि बोथ ए एंड बी। इसका जो मेन एम क्या है? To encourage capacity building and adoption of best practice in the production of cumin and fennel seed. तो इसके अंदर दो क्रॉप के अंदर मेन फोकस किया गया है, एक है क्यूमिन यानी कि जीरा, दूसरा है फेनल सीड यानी कि सौंफ। तो ये मेन क्रॉप्स हैं जिनके अंदर मेन फोकस किया जाएगा। देखो जो ऑर्गेनिक स्पाइस सीड पार्क है सौंफ के लिए यानी फेनल सीड के लिए, उसको खोला जाएगा बनासकांठा में, और जीरा यानी कि क्यूमिन सीड इसके लिए खोला जाएगा पाटन में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, which state farmer under the banner of Rythu Aikya Vedika demand fifteen thousand quintal MSP for turmeric. Option है तेलंगाना, गुजरात, कर्नाटका, केरला। आपको पता ही होगा कि कंट्री में नंबर वन प्रोड्यूसर कौन है टर्मरिक का। अगर आपको ये आता है तो इसका आंसर भी वही है, सही आंसर है तेलंगाना। तो तेलंगाना के फार्मर्स ने ऋतु ऐक्य वेदिका के बैनर के अंदर ये डिमांड करी है कि एमएसपी जो टर्मरिक है उसका एमएसपी होना चाहिए फिफ्टीन थाउजेंड पर क्विंटल। अगली न्यूज़ पे आते हैं। Arunachal inks MOU with which firms to set up palm oil extraction factory. Arunachal Pradesh ने पाम ऑयल एक्सट्रैक्शन फैक्ट्रीज को एस्टेब्लिश करने के लिए कौन से फर्म्स के साथ एमओयू साइन किया है? ऑप्शन है शिव साई, थ्री एफ, रुचि सोया या ऑल ऑफ द अबव. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑल ऑफ द अबव, यानी कि शिव साई, थ्री एफ, रुचि सोया, इनके साथ अरुणाचल प्रदेश क्या करेगा? एमओयू साइन। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Under which scheme a farmer is given pension of three thousand per month after the age of sixty years. देखो इसमें एक चीज़ याद रखिए, एक तो पेंशन की बात करिए three thousand per year, sorry per month after the age of sixteen year, ये एक पेंशन की बात हो रही है। तो इस हिसाब से फार्मर को क्या मिलेगा? थर्टी सिक्स थाउजेंड एनुअली। तो आपको बताना है कि ये स्कीम कौन सी है। ऑप्शन है पीएम किसान, पीएम मानधन योजना, पीएम किसान आय समृद्धि योजना या पीएम किसान न्याय योजना। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पीएम किसान मानधन योजना। देखो जो पीएम किसान बेनिफिशियरी हैं, पीएम किसान के बारे में तो मैंने बताया है कि इसमें सिक्स थाउजेंड रुपीज़ दिया जाता है in year in three instalments, छः हज़ार रुपये तीन इंस्टॉलमेंट्स में प्रोवाइड करे जाते हैं टू द फार्मर्स. पर यहाँ क्या है, दूसरी स्कीम है पीएम किसान मानधन योजना। इसके अंदर क्या किया जाएगा, जो पीएम किसान बेनिफिशियरी हैं अगर वो सिक्सटी की एज पार करते हैं तो उनको पेंशन दी जाएगी थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ। तो इस हिसाब से उनको थर्टी सिक्स थाउजेंड टोटल पेंशन मिलेगी इन अ ईयर। पर अगर आ, हम अगर दोनों को ऐड करें पीएम किसान और पीएम मानधन योजना, दोनों से जो असिस्टेंस या पेंशन मिल रही है उनको अगर हम ऐड करेंगे तो वो टोटल कितना हो जाएगा, 42,000। यानी कि बेनिफिशियरी को टोटल जो 60 के पार हैं उनको कितना दिया जाएगा, 42,000 पर ईयर इंसेंटिव।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जो पंतनगर यूनिवर्सिटी है, Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology, Pantnagar, Uttarakhand, इन्होंने ऑर्गेनाइज किया अपना पहला वर्चुअल किसान मेला फ्रॉम 13 टू 16 अक्टूबर 2020। तो आपको ये बताना है कि जो ये पंतनगर यूनिवर्सिटी का वर्चुअल मेला है ये कौन से नंबर का है। इसका सही आंसर है वन ज़ीरो एट्थ।
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर याद रखिएगा। On second world cotton day जो बनाया गया था 7 October, India gets its first ever brand and logo for cotton. तो क्वेश्चन यहाँ पर यही है कि, अ, जो ये ब्रांड है इसका नाम क्या है। ऑप्शन है Kasturba cotton, Kasuri cotton, C Kasturi cotton या डी शाही कॉटन। तो इसका जो सही आंसर है वो है कस्तूरी कपास, यानी कि कस्तूरी कॉटन। देखो यहाँ पर जैसे वर्ल्ड कॉटन डे इसकी बात हो रही है ना, तो मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि जितने भी, अ, एग्रीकल्चर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, जैसे वर्ल्ड कॉटन डे हो गया या मिल्क डे हो गया, फार्मर्स डे हो गया, तो ये सारे के सारे मैं एक साथ कंपाइल करके विद इसकी जो थीम थी उसको भी हम एक साथ कंपाइल कर देंगे। और साथ-साथ उसी वीडियो में जितने भी गवर्नमेंट स्कीम्स थी 2020 की, और उसके साथ-साथ जी आई टैग, न्यू वैरायटीज़, इन सबको कंपाइलेशन करके हम एक सेपरेट वीडियो ले आएंगे। इस न्यूज़ को थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। जो ये प्रीमियम कॉटन है इसका नाम रखा गया है कस्तूरी कॉटन। अब इंडिया का बात करें तो इंडिया में कॉ-, कॉटन का जो प्रोडक्शन है, सेकेंड लार्जेस्ट कॉटन प्रोड्यूसर है इंडिया एंड लार्जेस्ट कंज्यूमर है कॉटन की। India produces about 6 million tons of cotton every years, which is about 23% of world cotton. तो आप देख सकते हैं कि जो इंडिया का शेयर है इन वर्ल्ड वो कितना ज़्यादा है, 23%। इसके साथ साथ एक मोबाइल ऐप है कॉट एली, इसको भी लॉन्च किया गया था, अ, in the second world cotton day.
चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Commission for agricultural cost and price C A C P has recommended how much cash subsidy for fertilizers to the farmers. इसके ऑप्शंस हैं 2500 पर ईयर, 5000 पर ईयर, 3000 या 6000। इसका सही आंसर है 5000 पर ईयर। देखो इससे पहले क्या था, अब आप कह रहे होंगे सब्सिडी तो मिलती ही थी फर्टिलाइज़र्स में, पर वहाँ ये था कि जो फर्टिलाइज़र था इसके जो पर बैग थे उसमें गवर्नमेंट क्या करती थी, पहले से ही सब्सिडी प्रोवाइड कर देती थी टू द मैन्युफैक्चर। जो भी मैन्युफैक्चर है, जैसे इफ्को है, कोई भी मैन्युफैक्चर कर रहा है उसको ये पहले से सब्सिडी प्रोवाइड कर देते थे government. Government indirectly subsidy provide करती है। जैसे कोई बैग है उसका प्राइस है चार सौ रुपये, जो एक्चुअल प्राइस है, जो मैन्युफैक्चर का जो एक्चुअल कॉस्ट लग रही है वो है टोटल 400, पर गवर्नमेंट यहाँ क्या कर दे रही है, सब्सिडी दे दे रही है। तो फाइनली जो फार्मर है वो फर्टिलाइज़र का बैग खरीदेगा 200 में, यानी कि इनडायरेक्टली उसको सब्सिडी मिल रही है, यानी उसका रेट कम हो गया है। पर अब क्या है, यहाँ पर आजकल कुछ रिसेंट ईयर में जो ये फर्टिलाइज़र बैग है इनकी का, काफ़ी कालाबाजारी हो रही है। तो उसको रोकने के लिए सी ए सी पी ने रिकमेंड किया है कि जो ये फर्टिलाइज़र है इस पर सब्सिडी देनी चाहिए to the farmers 5000 per year के हिसाब से। ये सीधे उनके खाते में दिए जाएंगे, यानी कि फार्मर्स को अब एक्चुअल प्राइस पे करना पड़ेगा फॉर फर्टिलाइज़र बैग। जैसे 400 का बैग है तो 400 रुपये पे करने पड़ेंगे। तो ये था इस न्यूज़ में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Centre is giving 80 to 90% subsidy under PM Krishi Sinchai Yojana. PM Krishi Sinchai Yojana was started in which year? ये मैंने पहले डिस्कस किया, इसका सीधे आंसर मैं बता देता हूँ। आंसर है 2015। पीएम के एस वाई इसको शुरू किया गया था 2015 में। और मैं इसको पहले एक बार एक्सप्लेन कर लिया है, मैं दोबारा इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, बस न्यूज़ के बारे में बता देता हूँ कि जो 80 टू 90% सब्सिडी प्रोवाइड करी जा रही है यह है स्प्रिंकलर पाइप्स के लिए। जो स्प्रिंकलर सिस्टम है, अगर फार्मर इसको खरीदता है तो उसको 80 टू 90% सब्सिडी दी जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लंपी स्किन डिजीज़, इसके बारे में आपने बहुत सारे न्यूज़ और मीडिया आउटलेट्स में इसको देखा होगा। तो आपको ये बताना है कि जो लंपी स्किन डिजीज़ है ये किस एनिमल की है। ऑप्शन है पिग, पोल्ट्री, काउ या गोट। तो इसका जो सही आंसर है वो है काउ। अब मैं बता देता हूँ जो ये लंपी स्किन डिजीज़ है ये होती है पॉक्स वायरस के कारण। पॉक्स वायरस जो अफेक्ट करती है कैटल और बफेलो में, इसके कारण क्या होता है, और मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, ये फैलता है ब्लड फीडिंग इंसेक्ट, जैसे कुछ माइट्स हो गए या कोई अदर ब्लड फीडिंग पैरासाइट्स हो गए, उनके थ्रू जो ये पॉक्स वायरस है ये फैलता है एक एनिमल से दूसरे एनिमल तक। अब इसके सिम्टम के बारे में बात करते हैं। लंपी स्किन डिजीज़ की वजह से स्टिफ राउंड क्यूटेनियस नोड्यूल्स बन जाते हैं on the skin of animals. देखो मैं आपको एक इमेज भी शेयर कर देता हूँ। ये जैसा आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये कुछ स्टिफ राउंड नोड्यूल्स हैं जो स्किन से पॉस्ट्यूल की तरह नोड्यूल बन रखे हैं। ये हैं सिम्टम लंपी स्किन डिजीज़ के। और इसके साथ साथ जो एनिमल है उसको फीवर आ सकता है, लेजन्स हो सकते हैं माउस में, और मिल्क प्रोडक्शन फाइनली क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा इस डिजीज़ के कारण। अब इसके बारे में बात करें तो ये अफ्रीका में ओरिजिनेट हुई थी और जो ये लंपी स्किन डिजीज़ है इसको डिक्लेयर कर दिया था endemic in most African and Middle Eastern countries.
अब इंडिया की बात करें कि इंडिया में कहाँ आया था, इंडिया में इसको सबसे पहली बार रिपोर्ट किया गया था मयूरभंज, जो उड़ीसा में है। स्टेट याद रखिए कि उड़ीसा में इसको सबसे पहले रिपोर्ट किया गया था इन अगस्त 2019। और अभी तक इस डिजीज़ का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, बस ये है कि, अम, इसका प्रिवेंशन किया जा सकता है बाय वैक्सीनेशन। जैसे कोरोना वायरस के केस में है, कोरोना वायरस की अभी कोई दवाई नहीं है, उसके लिए क्या है, खाली एक वैक्सीनेशन है। तो वही, अ, इस, इस पॉक्स वायरस के केस में भी यही है। चलिए अगले क्वेश्चन बात है, recently which state government launched free crop insurance scheme for farmers of this state? Telangana, Tamil Nadu, Andhra Pradesh या महाराष्ट्र? आपको बताइए आंसर क्या होगा, आंध्र प्रदेश। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ICAR का इंस्टीट्यूट है directorate of rapeseed mustard research, जो सिचुएटेड है भरतपुर, राजस्थान। इन्होंने एक एमओयू साइन किया है with Hyderabad bioseed research India. Hyderabad में सिचुएटेड है bioseed research India for licensing which rapeseed mustard variety. तो आपको ये बताना है कि कौन से रेपसीड मस्टर्ड के हाइब्रिड की लाइसेंसिंग के लिए ये एमओयू साइन किया है। इसका सही आंसर है एन आर सी एच बी पाँच सौ छः। N R C H B पाँच सौ छः, इसके बारे में बता देता हूँ, यह पहली C M S based hybrid variety of Indian mustard. C M S के बारे में डिटेल में मैं नहीं बताऊंगा। अगर आपको जानना है कि सी एम एस क्या होता है, ये प्लांट ब्रीडिंग का एक, अ, कॉन्सेप्ट है, साइटोप्लाज्मिक मेल स्टेरिलिटी। अगर आपको इसके बारे में जानना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट सर्च करिए प्लांट ब्रीडिंग लेक्चर की हमारे चैनल पर, वहाँ आपको मिल जाएंगे सारे प्लांट ब्रीडिंग से रिलेटेड लेक्चर्स और उसमें आपको ये सी एम एस भी मिल जाएगा। वहाँ आप इसको डिटेल में जाकर समझ सकते हैं। इसके ऑयल कंटेंट की बात करें तो इसमें काफ़ी अच्छा ऑयल कंटेंट है, thirty eight to forty two percent. और इसके कुछ स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं, सीड साइज़, मैच्योरिटी डेज, जैसे one twenty seven to one forty eight days. तो आपको बस वैरायटी याद रखनी है N R C H B पाँच सौ छः, और ये पहली C M S based hybrid variety थी इंडियन मस्टर्ड की। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, under Rajiv Gandhi Krishi Nyay Yojana of Chhattisgarh state how much amount is deposited in bank account of farmers. तो इस योजना के तहत राजीव गांधी किसान न्याय योजना जो छत्तीसगढ़ की योजना है ये, इसके तहत फार्मर्स के अकाउंट में कितने अमाउंट को डिपॉजिट किया गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, टेन थाउजेंड पर एकड़। देखो एकड़ के हिसाब से इसमें डिपॉजिट कर रखे हैं टेन थाउजेंड पर एकड़। देखो एक नवंबर 2020 को छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है छत्तीसगढ़ स्टेट फाउंडेशन डे। तो इस दिन छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने 18 लाख फार्मर के बैंक अकाउंट में डायरेक्ट कैश ट्रांसफ़र करे through this scheme Rajiv Gandhi Kisan Nyay Yojana. देखो इस स्कीम के अंदर टेन थाउजेंड पर एकड़ के हिसाब से उनके अकाउंट में, जो फार्मर्स हैं उनके अकाउंट में अमाउंट को डिपॉजिट किया जाता है। अब स्कीम के बारे में बात करें तो स्कीम को 2020 में ही लॉन्च किया गया था, तो ये इंपॉर्टेंट है, नई स्कीम है राजीव गांधी किसान न्याय योजना 21 मई 2020।
इस दिन डेथ एनिवर्सरी होती है हमारे former prime minister Rajiv Gandhi की, तो इसी दिन इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, Mukhyamantri Kisan Kalyan Yojana of Madhya Pradesh was started in which year? Options हैं 25 जुलाई, 15 सितंबर, 25 सितंबर या 25 अक्टूबर। सही आंसर है 25 सितंबर। ये भी 2020 की योजना है, इसलिए आपको इसको याद रखना है, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना। पहले की दिखा देता हूँ, राजीव गांधी किसान न्याय योजना। अगर राजीव गांधी लगाए तो समझ लेना वो कहाँ की स्कीम है, छत्तीसगढ़ की। और दूसरा है मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना, यह है एमपी की स्कीम। वैसे भी आपको घबराने की बात नहीं है, मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये सारी जितनी भी स्कीम्स हैं सबको हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन। अब इस स्कीम के बारे में बात कर लेते हैं, जो मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना है, इसको लॉन्च किया गया था 25 सितंबर 2020। ये जो स्कीम है ये भी कहीं ना कहीं ज-, जितनी भी हम स्कीम देखते हैं, जैसे ऋतु बंधु हो गया, पीएम किसान हो गया, और इससे पहले की जो स्कीम थी राजीव गांधी किसान न्याय योजना, ये भी कुछ उस तरह की स्कीम है जिसमें कितना दिया जाता है, 4000 दो इंस्टॉलमेंट्स में दिए जाते हैं फार्मर्स के अकाउंट में। जो बेनिफिशियरी है पीएम किसान सम्मान निधि, पीएम किसान के जो बेनिफिशियरी हैं उनको दिया जाता है ये 4000 रुपीज़ इन 2 इंस्टॉलमेंट्स। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो टोटल कितना फार्मर्स को एक साल में कितना मिलेगा, 10,000। 10,000 कैसे हो गए? देखो 6,000 तो उसको मिल रहे हैं पीएम किसान से इन 3 इंस्टॉलमेंट्स, और ये प्लस 400 जो ये इस स्कीम के तहत मिल रहे हैं मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना ऑफ मध्य प्रदेश। ये याद रखना आपको। तो दोस्तों फाइनली ख़त्म हो चुका है हमारा Agriculture current affairs 2020 का इसमें 3 सेट्स हैं, ये तीसरा सेट है और इससे पहले 2 सेट मैंने अपलोड कर चुके हैं।
सेट 3।
अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले उसको देख लीजिए, उनमें भी मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट Agriculture current affairs को डिस्कस कर रखा है। तो लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि famous wheat and barley institute I I W V R, Indian Institute of Wheat and Barley Research, ये कहाँ लोकेटेड है? ऑप्शंस हैं लखनऊ उत्तर प्रदेश, बी करनाल हरियाणा, सी नागपुर महाराष्ट्र या डी हैदराबाद तेलंगाना। इसका आंसर आप दे दीजिएगा हमारे कमेंट सेक्शन में, और मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूँ। मैं आपसे उम्मीद भी करता हूँ कि आप, अ, जितने भी हमारी ये सीरीज़ हमने बना रखी हैं इसका रिस्पांस या बोल लें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा हमारे कमेंट सेक्शन में कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और इसमें क्या इंप्रूवमेंट होनी चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे next time. Till then tata, bye bye and take care.